हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। जब से Russia और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू होता है तब से हम कह सकते हैं कि Iran और Russia काफ़ी नज़दीक आए हैं, या लमसम हम ये भी समझ सकते हैं कि वो सारे देश काफ़ी नज़दीक आए हैं जिनका यूएसए के साथ रिलेशन अच्छा नहीं है। लगभग दो साल से ऊपर हो चुका है Russia Ukraine war को, या अगर हम इसराइल और पैलेस्टीन का अगर हम वॉर देखें, या ऐसे छोटे बड़े हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स है जो कि ये बता रहा है कि जो ग्लोबल टेंशन है वो काफ़ी बढ़ा है। शायद हम ये भी कहें कि अगर ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद का सबसे ज़्यादा टेंस सिचुएशन हो रखा है तो हम गलत नहीं रहेंगे। इसके पीछे हम कह सकते हैं कि एक तो बहुत बड़ा जो रिस्पॉन्सिबल देश है वो है यूएसए, और दूसरा एक ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम यूनाइटेड नेशंस है, वो भी महज अपने 80 साल पहुंचते पहुंचते वो भी काफी तरीके से इनइफेक्टिव हो गया है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे और साथ में हम ये भी जानेंगे कि Russia और Iran के बीच में क्या चल रहा है। Russia ने अपने एक रीसेंट अनाउंसमेंट में ये कहा कि Iran और Russia एक Treaty को Sign कर रहे हैं, या हम कह लें कि बहुत हद तक Russia ये कह रहा है कि ये Treaty ऑलमोस्ट फाइनलाइज हो चुका है। आज हम इस वीडियो में इन्हीं सब कुछ मुद्दों के ऊपर बात करेंगे और हम समझेंगे कि ग्लोबल टेंशन किस तरीके से आगे बढ़ रहा है और किस तरीके से भारत इन सब देशों के बीच में अपना रिलेशन को मेंटेन कर पाएगा आने वाले दिनों में। ये भी देखना काफी दिलचस्प होने वाला है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। अगर हम इसराइल की बात करें तो इसराइल का रिलेशन Iran के साथ और Russia के साथ दोनों खराब है। तो नॉर्मली कहावत हम लोगों ने भी सुना है कि जो आपके दुश्मन का दुश्मन होता है वो आपका दोस्त होता है। तो कुछ इसी प्रिंसिपल पे काम करते हुए Iran, Russia, China, North Korea, ये सब देश एक अपना अलग ग्रुप क्रिएट कर रहे हैं और ऐसा ही कुछ सिचुएशन हम देख सकते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के आसपास भी चल रहा था। अब यूएसए को ये लगता है ना कि अगर वो Iran के ऊपर या वैसे किसी देश के ऊपर जिनसे रिलेशन उनका अच्छा नहीं है, अगर वो उनके ऊपर सैंक्शंस लगाते हैं तो उस देश की इकोनॉमी कोलैप्स कर जाएगी और एज ए रिजल्ट वो देश वही करेगा जो यूएस करवाना चाहता है। लेकिन ये देखने को मिल रहा है कि यूएस के द्वारा एक्सेसिव सैंक्शंस का इस्तेमाल करना एक अलग टाइप का ग्रुपिज्म को वो क्रिएट कर दिया है। इसके अलावा एक और देश जो इसराइल है, अगर आप इसका बिहेवियर को देखेंगे तो ये ऐसा लगता है कि ये किसी भी देश के ऊपर जाके स्ट्राइक कर देता है और इसके पीछे का भी वजह यूएसए ही है, क्योंकि यूएसए इसराइल को फाइनेंशियली सपोर्ट भी करता है और वेपन से भी सपोर्ट करता है, और इसराइल अपने आसपास के देशों के साथ इतना ज्यादा अपने रिलेशंस को खराब कर रखा है कि इसके वजह से जो ग्लोबल टेंशन है वो भी बहुत हद तक बढ़ा है। इसराइल के पास अगर कहने के लिए कुछ नहीं होता है तो ये बस वही सेकेंड वर्ल्ड वॉर का जो टॉपिक है जहां पे इनके साथ प्रोसिक्यूशन किया गया था, उसी को ये एज एन विक्टिम कार्ड खेलते रहते हैं बीते सत्तर अस्सी सालों में। अगर आप इतिहास पढ़ते हैं तो आपको मालूम पड़ेगा कि सिर्फ ज्यूइश के साथ ही प्रोसिक्यूशन नहीं हुआ था, बल्कि और भी बहुत सारे अलग-अलग जो ट्राइब्स या लोग थे उनके साथ प्रोसिक्यूशन हुआ था। बेस्ट एग्जाम्पल आप भारत के साथ ही देख लें, लगभग 200 सालों का जो ब्रिटिश का राज था भारत में, इसमें हम कह सकते हैं कि लमसम 35 से 40 करोड़ भारतीय डायरेक्टली मारे गए हैं ब्रिटिशर्स के द्वारा। तो क्या भारत बार-बार इसी चीज को वो लाता रहे, बोलता रहे और विक्टिम कार्ड खेलता रहे। ठीक है, जो पास्ट में हुआ था वो गलत था, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है ना कि आप इतिहास को प्रेजेंट में लाएंगे और विक्टिम कार्ड खेलेंगे और आप किसी दूसरे देश के ऊपर अटैक करेंगे। जिस रैंडम तरीके से इसराइल अटैक करता है, ये भी किसी तरीके से वॉर क्राइम से कम नहीं है, लेकिन क्योंकि यूएस के द्वारा स्ट्रॉन्ग बैकिंग है और यूएस कहीं ना कहीं ग्लोबल लीडर है, तो वो अपने पावर का मिसयूज करता ही रहता है। क्योंकि ईरान एक सैंक्शन कंट्री है यूएस के द्वारा और भी अलग अलग वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा, तो इसका नुकसान जो न्यूट्रल कंट्रीज होते हैं उसके ऊपर कुछ इस तरीके से पड़ता है कि उन्हें अपना जो क्रूड ऑयल का जो डिमांड है उसके लिए सिर्फ कुछ देशों के ऊपर ही उनको डिपेंडेंट रहना होता है। ईरान दुनिया का फोर्थ लार्जेस्ट ऑयल रिजर्व वाला देश है, तो अगर ईरान के ऊपर सैंक्शंस ना लगाए होते और ईरान से अगर बैठ के बातचीत किया गया होता तो आज जो ग्लोबल प्राइस है क्रूड ऑयल का वो कहीं ना कहीं कम होता। तो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि जो भी आज के डेट में ग्लोबल ऑयल का प्राइस है ये बहुत हद तक ओवर प्राइस है और देश कुछ देशों के वजह से ओवर प्राइस को पे कर रहे हैं। अब आप एक चीज को सोच के देखिए, अगर ईरान के ऊपर सैंक्शन लगा हुआ है, अगर Russia के ऊपर सैंक्शन लगा हुआ है, या अगर वेनेजुएला के ऊपर अगर सैंक्शन लगा हुआ है, तो किस देश को सबसे ज्यादा फायदा हो रहा है? दो देश का नाम आपको सबसे आगे समझ में आएगा, एक तो no doubt Saudi Arabia, Mohammed bin Salman, और दूसरा यूएई। ये दो ऐसे देश हैं जिनको कि मैक्सिमम बेनिफिट्स हो रहे हैं और ये आप लेटेस्ट आर्टिकल देख सकते हैं इन्वेस्टोपीडिया का, वक्त मिले तो आप इस आर्टिकल को जाके पढ़िएगा। लमसम कुछ यही है कि बीते कुछ सालों में, तीन चार सालों में सऊदी अरेबिया और यूएई दुनिया का लार्जेस्ट ऑयल प्रोड्यूसर या ऑयल एक्सपोर्टर में इनका गिनती आता है। तो इस चीज से आप एक चीज समझिए कि कहीं ना कहीं अगर वॉर हो रहा है तो किसी ना किसी देश को फायदा हो रहा है। इसीलिए आज के डेट में सऊदी अरेबिया चुपचाप खामोश बैठा हुआ है और वो यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज के काफी करीब है। अगली बार जब हम वॉर को पढ़ें तो हम सिर्फ वॉर को एज एन वॉर के तरीके से ना पढ़ें, बल्कि हम एक डीप एनालिसिस करें कि अगर ये वॉर हो रहा है तो किसको बेनिफिट पहुंच रहा है और किसको नुकसान पहुंच रहा है। भारत हर वक्त ये कोशिश करता है कि वो अपना न्यूट्रल पर्सपेक्टिव को दिखा पाए या न्यूट्रल रहे, लेकिन जब सिचुएशन काफी आगे बढ़ जाता है तो न्यूट्रलिटी मेंटेन करना किसी भी देश के लिए काफी मुश्किल हो सकता है या हो जाता है, क्योंकि यूक्रेन को यूएसए और अलग-अलग वेस्टर्न कंट्रीज बढ़ चढ़कर सपोर्ट कर रहे हैं Russia Ukraine war में। एज अ रिजल्ट Russia के ऊपर लगभग 500 से भी अधिक टाइप के सैंक्शंस को लगा दिए गए हैं वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा। वहीं पे अगर हम ईरान की बात करें तो क्योंकि ईरान का relation Saudi Arabia, Israel, US इनके साथ अच्छे नहीं है, तो इनके ऊपर भी सैंक्शंस लगा दिए गए हैं। ईरान के बारे में ये कहा जाता है कि ये न्यूक्लियर वेपन को डेवलप कर रहे हैं और अगर ये डेवलप कर लेंगे न्यूक्लियर वेपन को तो इससे ग्लोबल थ्रेट काफी बढ़ जाएगा और कहीं ना कहीं उस ग्लोबल थ्रेट में जो सबसे इमीडिएट थ्रेट होने वाला है वो इसराइल और सऊदी अरेबिया का होने वाला है। और इसराइल और सऊदी अरेबिया दोनों काफी क्लोज है यूएस के और बहुत हद तक अलग-अलग वेस्टर्न कंट्रीज के। तो कुछ देशों का मतलब साधने के लिए ज़बरदस्ती के जो डायलॉग डिप्लोमेसी का जो रास्ता होता है उसको बंद कर दिया गया। एज अ रिजल्ट ये देखा जा रहा है कि लोग या देश अपने अपने हिसाब से ग्रुपिज्म क्रिएट कर रहे हैं। वहीं पर Russia के फॉरेन मिनिस्टर के द्वारा ये कहा जाता है कि Moscow और Tehran एक नए Treaty के ऊपर Sign कर रहे हैं और ये Treaty ऑलमोस्ट फाइनलाइज हो ही चुका है। और इस Treaty के बारे में ये कहा जा रहा है कि ये काफी फ्यूचरिस्टिक टाइप का डील होने जा रहा है Russia और Iran के बीच में। अब यहाँ पे एक चीज देखने वाली बात है कि क्योंकि Russia एक न्यूक्लियर पावर देश है और नो डाउट जो Russia का डिफेंस है वो बहुत एडवांस तो नहीं है, लेकिन हम बहुत हद तक ये कह सकते हैं कि आज भी Russia काफी स्ट्रांग देश है और वो सिंगल हैंडेडली यूएसए को चैलेंज कर सकता है। और अगर Russia और Iran साथ बैठते हैं कोलैबोरेटिव तरीके से और अगर ये किसी भी तरीके से अपने डिफेंस को इन्हेंस करते हैं तो कहीं ना कहीं जो ग्लोबल थ्रेट है या टेंशन है वो डेफिनेटली आगे बढ़ेगा। और उसके अलावा जिस तरीके से इसराइल रैंडमली अटैक करता है Iran के ऊपर या सीरिया के ऊपर और ये बताता है कि जहां पे अटैक किया गया था वहां पे कुछ टेररिस्ट रह रहे थे या वैसे एलिमेंट्स रह रहे थे जो एंटी इसराइल थे या किसी भी तरीके से वे कुछ प्लानिंग बना रहे थे जिससे कि इसराइल का जो जहां पे इसराइल के सेफ्टी सिक्योरिटी को थ्रेट पहुंचता। तो आप रैंडमली किसी देश के ऊपर अटैक करके आप सिंपली ये नहीं कह सकते हैं कि आपके ऊपर क्योंकि अटैक होने वाला था इसलिए आपने पहले ही अटैक कर दिया। और जितनी बार भी इसराइल अटैक करता है कहीं ना कहीं जो सिविलियंस है उनकी भी जान जाती है। रिसेंट अटैक किया गया है इसराइल के द्वारा डमास्कस सीरिया में, जिसके बारे में Russia बढ़ चढ़कर क्रिटिसाइज कर रहा है इसराइल को, जहां पे Russia के हाई रैंकिंग ऑफिशियल ये कहते हैं कि जो इसराइल ने किया है वो एक्ट ऑफ टेररिज्म है। और ये एक्ट ऑफ टेररिज्म क्यों ना हो, क्यों यूएस को ये एडवांटेज मिला है या क्यों कुछ वेस्टर्न कंट्रीज को ही ये एडवांटेज मिला है कि वो वर्ड टेररिज्म को यूज कर सकें। अगर जूइश के साथ सेकेंड वर्ल्ड वॉर या उसके पहले अगर पर्सिक्यूशन हुआ था तो जिस तरीके से इसराइल अटैक कर रहा है रैंडम तरीके से, क्या ये पर्सिक्यूशन नहीं है? तो डेफिनेटली ये भी एक्ट ऑफ टेररिज्म है और ये भी एक प्लान तरीके से मास मर्डर है। इसी बीच लगभग 2019 तक भारत Iran से सस्ते कीमत पे ऑयल परचेस करता था, क्योंकि Iran के ऊपर बैक टू बैक इतने सैंक्शंस लगा दिए गए हैं यूएस के द्वारा और भी अलग अलग वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा कि भारत के लिए बहुत स्कोप नहीं बच जाता है कि वो Iran से सस्ते कीमत पे क्रूड ऑयल परचेस करे। लेकिन वहीं पे ये देखा जा रहा है कि चाइना बढ़ चढ़कर Iran से सस्ते ऑयल परचेस कर रहा है, साथ में Russia से भी सस्ते ऑयल परचेस कर रहा है और ये चीज लगभग सभी को पता है। और इनफैक्ट बहुत हद तक पाकिस्तान के अंदर भी जो तेल पहुंच रहा है वो भी Iran से ही पहुंच रहा है, बलूचिस्तान के रास्ते। तो जब आप ऐसे आर्टिकल्स को पढ़ेंगे तो एक चीज तो डेफिनेटली आपको समझ में आएगा कि, कि यूनाइटेड नेशंस हो गया या टू मच सैंक्शंस लगाना कहीं से भी कोई एक इफेक्टिव मेथड नहीं रह गया है और कहीं ना कहीं घुमा फिरा के वो जो एक्ट ऑफ डिप्लोमेसी है, डायलॉग है, वही चीज़ों को रिजॉल्व करेगा। और इन सब वायलेंस के पीछे एक जो देश सबसे बड़ा रिस्पॉन्सिबल है वो नो डाउट यूएस है, क्योंकि कहीं पे भी वॉर होता है, कहीं पे भी अटैक होता है तो वहां पे यूएस का नाम आता ही आता है। और यूएस की इकॉनमी बहुत हद तक डिपेंडेंट है आर्म्स एमुनेशन के एक्सपोर्ट पे। बहुत हद तक हम ये कह सकते हैं कि सऊदी अरेबिया के पास 80 से लेकर 90% जो वेपन्स हैं वो डायरेक्टली सप्लाइड बाय यूएस हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.